जो रॉकेट उड़ते हैं उनके उड़ने का कंसेप्ट क्या होता है, क्या उनका उड़ने का तरीका और हेलीकॉप्टर के उड़ने का तरीका सेम होता है? दिवाली के जो रॉकेट होते हैं उनका उड़ने का तरीका सेम होता है। जब बुलेट निकलती है तो गन ने बुलेट पे फोर्स लगाई है और न्यूटन थर्ड लॉ तो बुलेट को भी आता था। रॉकेट बनाने वालों ने बहुत बढ़िया दिमाग लगाया। ये कार्ट है और यहाँ से सैंड गिरी और वो कार्ट आगे जा रही है, जा रही है, जा रही है, सैंड गिरी, पर यहाँ पे फ्रिक्शन ही नहीं है। ये रहा सैंड का पार्टिकल और ये रही गाड़ी, उसके अंदर थी, उसके अंदर सैंड का पार्टिकल था। अगर उसको छोड़ दिया तो उसकी इनिशियल वेलोसिटी तो हॉरिजॉन्टली थी, मास भी वेरी कर रहा है, थोड़े टाइम बाद बताइए वेलोसिटी क्या होगी। तो भाई कितना भी छोटा मास हो, अगर वो एकदम टक से जाकर टकरा के रुक जाएगी तो भाई अच्छी खासी फोर्स लगानी पड़ेगी। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो स्वागत है आप सभी का इस अमेजिंग चैनल जिसका नाम है ProDJEE पे और मैं हूं आपका अपना anu gupta। तो आज का हमारा जो सेशन है वो है Rocket Propulsion के बारे में, जिसे हम लोग हमारे सिलेबस के हिसाब से variable mass systems के नाम से जानते हैं। लेकिन इससे पहले कि हम इसे शुरू करें, अगर आप मुझसे डायरेक्टली कांटेक्ट करना चाहते हैं तो आप इस वाले लिंक पर जा सकते हैं। लिंक है link T R dot double E slash Anu Gupta. ये लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में भी है। यहां से जाके आप डायरेक्टली मेरे टेलीग्राम चैनल, टेलीग्राम ग्रुप और मेरे जो बाकी इंस्टाग्राम आईडी, अगर आप मुझसे डायरेक्टली कांटेक्ट करना चाहते हैं तो उसमें जो टेलीग्राम आईडी है वो सारे के सारे आईडीज आपको यहाँ से मिल जाते हैं। तो चलिए भाई शुरू करते हैं आज के सेशन को। अब सिंपल सा सवाल ये आता है कि जो रॉकेट उड़ते हैं, इतने भरे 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 कई टन्स के जो रॉकेट्स हैं वो कई सारा पेलोड्स को लेके जाते हैं, वो वो जमीन से ऊपर कैसे उठते हैं? ठीक है, उनके उठने का कंसेप्ट क्या होता है, उसके पीछे जो, जो प्रिंसिपल इन्वॉल्व है वो कौन सा होता है। अब जब ये रॉकेट ऊपर उठते हैं और इतनी हाइट तक चले जाते हैं, अर्थ की ग्रेविटी के बाहर भी चले जाते हैं, तो क्या उनका उड़ने का तरीका और हेलीकॉप्टर के उड़ने का तरीका सेम होता है, या क्या रॉकेट जो उड़ते हैं उनका उड़ने का तरीका और जो दिवाली के जो रॉकेट होते हैं उनका उड़ने का तरीका सेम होता है? तो आंसर है हाँ। The basic principle involved in all of these is actually momentum conservation. ठीक है, जैसे एक इसका बिल्कुल सिंपल सा एग्जांपल अगर हम लोग देखते हैं तो वो एक ये वाला आता है कि भाई आपने इस तरीके के वीडियोस कहीं ना कहीं आपने मतलब फन करते टाइम देखे होंगे कि भाई जैसे जब गन चलती है तो उसमें से इम्पल्स आता है, मतलब अगर हम एक नकली गन भी चलाते हैं तो भी ठाए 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 करके चलाते हैं। उसका रीजन यही है कि जब हमें पता है कि भाई जब ये गन चलेगी तो जब बुलेट निकलती है तो गन ने बुलेट पे फोर्स लगाई है, और न्यूटन थर्ड लॉ तो बुलेट को भी आता था, तो बुलेट ने भी गन पे फोर्स लगाई है। तो बस एक बुलेट जब आगे निकलती है तो गन पीछे जाती है। ठीक है, बुलेट आगे गई, गन पीछे गई, और इसी को हम लोग रिकॉइल के नाम से जानते हैं। पर पर फर्ज करो कि अगर ये एक बुलेट ना निकल के इसमें ये एक मशीन गन जैसी होती है जिसमें से लगातार गन बुलेट्स निकल रही होती, तो उस केस में गन लगातार पीछे जाती रहती। कुछ वैसा ही होता है Rocket Propulsion के अंदर। रॉकेट में से क्या होता है कि भाई देखो सीधी सी बात है, दो चीजों की जरूरत है। अगर रॉकेट को ऊपर जाना है, एक तो बहुत सारी एनर्जी चाहिए, और दूसरी प्रॉब्लम यह है कि उसे एक एक्सटर्नल फोर्स चाहिए। आप जानते हो कि कोई भी सिस्टम तब तक मूव नहीं करता जब तक कि उसके ऊपर एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगती। ठीक है, अब इन दोनों बातों का जवाब एक दूसरे के अंदर ही है। रॉकेट बनाने वालों ने बहुत बढ़िया दिमाग लगाया। उन्होंने कहा यार एक काम करते हैं, उन्होंने कहा एक आ, हमें एक तो एनर्जी चाहिए तो उसके लिए फ्यूल चाहिए। अब वो फ्यूल जो इतना सारा जलेगा उसके धुएं का क्या करें?
और दूसरा एक्सटर्नल फोर्स कहां से आए, तो उन्होंने क्या किया, फ्यूल जलाया, उसी की उससे जो एनर्जी निकली वो एनर्जी उसके धुएं को ही दे दी और वो धुआं बहुत तेजी से नीचे निकाल दिया। तो बेसिकली दिस इज लाइक एक गन है जो नीचे की तरफ गोलियां फायर कर रही है, और जब वो गोलियां इतनी तेजी से फायर हो रही है कि उसकी वजह से गन ऊपर चलती चली जा रही है। बेसिक कंसेप्ट यही है, ठीक है। अब वो चाहे इस वाले रॉकेट का हो चाहे दिवाली वाले रॉकेट का हो, ये दोनों ही कंसेप्ट एक ही है। अब सवाल यह है कि सर इसके ऊपर क्वेश्चंस क्या आते हैं, तो आज हम लोग इसके ऊपर कई सारे क्वेश्चंस करने वाले हैं। इसके सारे सवाल जैसे भी आएंगे मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बता दूंगा जिससे आप सारे के सारे Rocket Propulsion के क्वेश्चंस या Variable Mass Systems के क्वेश्चंस आप सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। तो देखो सीधी सी बात है, है तो ये एनर्जी कंजर्वेशन। डेरिवेशंस में आपके, मैं आपको इसमें बता सकता हूं, पर वो आप एच सी वर्मा या किसी भी स्टैंडर्ड किताब को उठा के देख सकते हैं, उसके अंदर सारे डेरिवेशन बहुत बढ़िया से बहुत अच्छे तरीके से लिखे हुए हैं, ठीक है। Right now let's concentrate on problem solving. तो सवाल ये आता है कि सर ये बताइए कि ये आ, मतलब इसको हम, इसको हम करेंगे क्या। देखो समझ लो, सीधी सी बात है, जब भी कोई ऐसा सिस्टम होता है ना, ठीक है, जिसमें से चाहे गैसेस निकल रही हो या कोई पार्टिकल्स निकल रहे हो या कुछ अंदर आ रहा हो, जब मास, हमारे सिस्टम का मास जब वेरी कर रहा होता है तो उस केस में हमारे सिस्टम के ऊपर एक थ्रस्ट फोर्स लगती है। वो थ्रस्ट फोर्स का बिल्कुल सिंपल फॉर्मूला होता है। फॉर्मूला क्या है थ्रस्ट फोर्स का? थ्रस्ट फोर्स का जो फॉर्मूला होता है वो होता है U relative multiplied by D M by D T, ठीक है। फोर्स का जो फॉर्मूला आता है वो आता है U relative into D M by D T. बस यही एक फॉर्मूला है जिससे आप सारे के सारे क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। अब बस समझना ये है कि सर मास कौन है, रिलेटिव वेलोसिटी किसकी निकालनी है, किसके रिलेटिव निकालनी है, साइंस यूज करने की नहीं करने है, वो आज हम अभी मैं जो सबसे जो ज्यादा पूछे जाते हैं, चाहे वो मेंस के लेवल पे हो, नीट के लेवल पे हो या एडवांस जेईई एडवांस के लेवल पे हो, ऐसे कई सारे क्वेश्चंस मैं अभी लेने वाला हूं जिससे आपकी ये सारे के सारी दुविधाएं आप, आप, आपके दिमाग से शांत हो जाएंगी। सिंपल सी बात है, बहुत सिंपल भाई। देखो ऐसा है, पहली बात तो हम मेन सिस्टम किसको लेते हैं, सिस्टम, यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज है सिस्टम मानना। सिस्टम हम किसे मानेंगे? सिस्टम हम उस चीज को मानेंगे जिसमें से कोई एक्स्ट्रा मास आ रहा है या जा रहा है। तो अब से ये हो गया मेरा सिस्टम, ठीक है। अब जो भी मास, जैसे इस वाले केस में से मास बाहर निकल रहा है, मान लीजिए कि क्वेश्चन में दे रखा है कि जो वेलोसिटी है वो तो वी नॉट है और म्यू किलोग्राम्स पर सेकंड की रेट से एनर्जी सॉरी मास बाहर फेंका जा रहा है। प्लीज नोट, हमारे सिस्टम के अंदर जितना मास है वो कांस्टेंट नहीं रह गया, क्योंकि फ्यूल जल रहा है अंदर वो ठीक है, लेकिन वो जो फ्यूल जल के जो एग्जॉस्ट बना जो धुआं है वो बहुत तेजी से बाहर निकाला जा रहा है, और अगर वो तेजी से वो उसकी निकलने की रेट है म्यू किलोग्राम पर सेकंड, तो ध्यान से समझने वाली बात यह कि रॉकेट धीरे धीरे हल्का हो रहा है।
ठीक है। Anyways let's concentrate on thrust force. एक क्वेश्चन हम ऐसा भी करेंगे जिसके अंदर हम बाद में वेलोसिटी निकालेंगे, वेरिएबल मास के केस में वेलोसिटी कैसे निकालनी है वो देखते हैं। ऑब्वियसली उसमें थोड़ा सा मैथ्स ज्यादा लगेगी। देखिए बहुत सिंपल बात यहाँ पर ये आती है कि थ्रस्ट फोर्स की वैल्यू क्या है। ऊपर को मैं पहली बात तो पॉजिटिव मानता हूँ, ठीक है, कोई ना कोई साइन कन्वेंशन, कन्वेंशन आपको लेना ही पड़ेगा। यू रिलेटिव हमेशा उस जाते हुए या आते हुए जो भी वे-, जो मास वेरी कर रहा है, हमारे मेन सिस्टम में से जो मास निकल रहा है या जो मास आ रहा है उसकी वेलोसिटी लिखी जाती है with respect to main system, ठीक है। जैसे यहां पे मास नीचे जा रहा है, ठीक है, तो इसके रिलेटिव अगर जो, जो ये धुआं निकल रहा है वो नीचे की तरफ जा रहा है, वेलोसिटी नीचे की तरफ है, तो यहां पे लिखा जाएगा माइनस वी नॉट, ठीक है। ये इसके रिलेटिव वी नॉट वेलोसिटी से धुआं निकल रहा था, ठीक है, तो माइनस वी नॉट। अब मुझे ये बताइए कि जो मेरा मेन सिस्टम है उसके मास का, वो उसका जो मास है वो बढ़ रहा है या कम हो रहा है? तो भाई मेन सिस्टम का जो मास है वो डेफिनेटली कम हो रहा है, और अगर मेन सिस्टम का मास कम हो रहा है तो जब भी कोई चीज कम होती है तो उसका डेरिवेटिव क्या होता है, नेगेटिव होता है। तो यानी कि यहां पे हम लिखेंगे माइनस, और किस रेट से कम हो रहा है, म्यू किलोग्राम पर सेकेंड से, तो यहां पे म्यू भी लिख दिया। खूबसूरत बात यह है कि इस फॉर्मूले से आपको थ्रस्ट फोर्स का डायरेक्शन भी अपने आप मिल जाएगा। फील करके आंसर, फील करके आंसर कभी नहीं निकालना चाहिए, ठीक है। अगर आपको कभी क्वेश्चन सॉल्व करना है तो लॉजिकली सॉल्व करो, मन हो तो बाद में फील कर लो, ठीक है, लेकिन फील से आंसर निकालोगे अक्सर गलती होती है, ठीक है। और इनफैक्ट कई सारे क्वेश्चन डिजाइन ही इस तरीके से होते हैं कि फील से आंसर गलत आता है, ठीक है। एनीवेज, अब यहां पर हमने लॉजिक लगा लिया, यहां पे क्या आ गया, माइनस माइनस प्लस हो गया और ये म्यू इंटू वी नॉट आ गया प्लस का। तो जो थ्रस्ट फोर्स हमको अभी अभी प्राप्त हुई है वो कितनी हुई, थ्रस्ट फोर्स की वैल्यू आ गई plus mu V naught. Plus mu V naught का मतलब प्लस मतलब ऊपर की तरफ, इसका मतलब यहां पर हमें यह समझ में आया कि वो जो थ्रस्ट फोर्स है वो ऊपर की तरफ लग रही है। समझ में आ गई ये वाली बात। This is how you solve these questions. ये मैंने आपको बेसिक बताया। अब हम अलग-अलग क्वेश्चंस के अंदर इस चीज को अप्लाई करके देखेंगे ताकि आपको अच्छी तरीके से समझ में आ जाए कि ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व किस तरीके से किया जाता है। समझ में आ गई ये वाली बात बच्चों सबके? चलिए, समझ में अगर आ रहा है, आपको लग रहा है कि हाँ यार ये तो आसान लग रहा है, तो, तो क्या करोगे, थम्स अप दिखाते जाओ यार, और चैनल सब्सक्राइब करते जाओ, शेयर करते जाओ, फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करना, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। इसके बाद चलो एक क्वेश्चन और ले लेते हैं। जैसे भाई मान लीजिए कि एक रॉकेट था, उसका ओरिजिनल मास एम नॉट दे रखा है, ओरिजिनल मास उसका एम नॉट दे रखा है, स्टेशन वो अभी बस लिफ्ट ऑफ कर ही रहा है, और उसमें से अगर, अ, वी नॉट वेलो-, म्यू किलोग्राम पर सेकंड की रेट से तो धुआं बाहर निकल रहा है, और उस धुएं की जो वेलोसिटी है नीचे की तरफ, अ, मेन सिस्टम के रिलेटिव वो वी नॉट है। क्वेश्चन आपसे ये पूछा जा रहा है कि लिफ्ट ऑफ के जस्ट बाद में एक्सेलरेशन क्या होगी, मतलब जब बस ये लिफ्ट ऑफ हुआ उस टाइम पे उसका मास एम नॉट था, एट दैट इंस्टेंट उसकी एक्सेलरेशन क्या होगी। तो सिंपल सी बात है, हम करेंगे क्या, ये वाला क्वेश्चन तो खैर ऑलमोस्ट रिपीट ही कर रहा हूं मैं, क्योंकि बस एक एडिशनल चीज और डाल दी है मैंने यहां पर। तो अगर मैं ये कहता हूं कि भाई इसका मास कितना है, तो ये हो गया हमारा मेन सिस्टम, मेन सिस्टम में जो थ्रस्ट फोर्स आएगी वो कितनी आएगी? The thrust force is equal to U relative into dm by dt. तो यू रिलेटिव हो गया माइनस वी नॉट, ऊपर की तरफ एक बार फिर पॉजिटिव मानते हुए, वही है जो अभी पिछले, पिछली स्लाइड में किया था, मल्टीप्लाइड बाय और, uh, dm by dt, dm by dt हो जाएगा माइनस म्यू, क्योंकि मास कम हो रहा है। दोनों को मल्टीप्लाई किया, ये आ गया म्यू इंटू वी नॉट। यहां तक हम लोग पिछले, पिछले क्वेश्चन में पहुंच गए थे। तो इसका मतलब इसके ऊपर ऊपर की तरफ जो फोर्स लग रही है वो लग रही है म्यू वी नॉट। पर खास बात यह है कि यहां पर एम जी भी तो लगेगी, तो नीचे की तरफ एम नॉट जी भी लग रही है, क्योंकि एक्सेलरेशन निकालनी है तो नेट फोर्स देखनी पड़ेगी ना। तो दो फोर्सेस हैं, एक ऊपर म्यू वी नॉट, नीचे एम नॉट जी। अब सिंपल सी बात यह है कि अगर मुझे इसकी एक्सेलरेशन निकालनी है तो एक्सेलरेशन के बारे में क्या कहा, कहा जा सकता है कि अगर एक्सेलरेशन ऊपर की तरफ ए है, अगर एक्सेलरेशन जो आ रही है वो अगर ऊपर की तरफ ए आ रही है तो इक्वेशन क्या लिखी जाएगी? हमेशा एफ इक्वल टू एम लिखते टाइम, ये मैंने एफ बी डी बना लिया इसका, थ्रस्ट फोर्स दिखा दी, एम जी दिखा दी, दो ही फोर्सेस हैं, is equal to mass into acceleration. Acceleration के डायरेक्शन को हमेशा पॉजिटिव डायरेक्शन मान के लिखते हैं हम लोग। न्यूटन लॉज ऑफ मोशन में आपने पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा होगा तो ये बहुत बढ़िया हिंट है, ठीक है। गलतियों से बचने का, देखो जानकारी होना एक अलग बात है, लेकिन इस वो उन तरीकों की जानकारी होना जिससे कम से कम गलतियां होती हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा म्यू इंटू वी नॉट, तो ऊपर की तरफ फोर्स हो गई, ठीक है, म्यू वी नॉट ऊपर की तरफ force minus M naught G, ये नीचे की तरफ force is equal to mass, उस टाइम पे मास एम, एम नॉट ही था, इंटू एक्सेलरेशन। और यहां से आप चाहो तो एक्सेलरेशन निकाल सकते हो। एक्सेलरेशन की वैल्यू क्या आ जाएगी, mu V naught minus M naught G whole upon M naught. ये आ गई इस, इस केस में एक्सेलरेशन। डेटा दे रखा होगा तो निकाल लेंगे, या फिर हो सकता है कि ऑप्शंस में इसी फॉर्म में आपको आंसर दे रखा हो। समझ में आ गई ये वाली बात। आगे बढ़े। अब देखो Rocket Propulsion की खूबसूरती क्या है, ठीक है, कहने को हम इसको Rocket Propulsion कह देते हैं आ, या रॉकेट वाले सवाल, लेकिन इसके ऊपर जो सवाल अक्सर आते हैं वो आते हैं आ, बैलगाड़ी के या मालगाड़ी के, ट्रेन के, ठीक है। जैसे एक बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है ये वाला, ठीक है, एक फिगर, एक डायग्राम भी दे रखा है। In the figure shown a cart moves with on a smooth horizontal surface. नीचे वाला जो सरफेस है वो स्मूथ बता रखा है भाई, ठीक है। Surface with the initial velocity of V naught, initial velocity इसकी वी नॉट थी, बहुत खुशी की बात है। सवाल पढ़ते जाओ, डायग्राम बनाते जाओ हमेशा। Sand falls on the cart with a negligible velocity at constant rate of mu kilograms per second. तो म्यू किलोग्राम पर सेकंड से यहाँ पे इसके ऊपर सैंड गिर रही है and sticks to the cart, और कार्ट पे चिपक जाती है। What external force must be applied on the cart to keep it moving with a constant velocity? तो कितनी वेलोसिटी यहाँ पे फोर्स लगा के रखे ताकि इसी वेलोसिटी से चलती रहे। तो देखो सीधी सी बात है, आ, इससे पहले कि मैं इस सवाल को सॉल्व भी कर दूं, एक दो छोटी छोटी बातें। क्या आप ये ये इमेजिन कर पा रहे हो कि अगर ये वाला सरफेस भी स्मूथ होता तो क्या होता?
नीचे तो स्मूथ है ही, ये सरफेस भी स्मूथ होता कितना मजा आता, पता है क्यों? क्या होता उस केस में? उस केस में ये होता कि अगर ये कार्ट है और यहाँ से सैंड गिरी, अब वो कार्ट आगे जा रही है, जा रही है, जा रही है, सैंड गिरी, पर यहाँ पे फ्रिक्शन ही नहीं है, तो वो सैंड को आगे ले जा ही नहीं पाएगा, और उस केस में क्या होगा, सैंड वहीं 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 रह गई और रह गई और ये नीचे गिर गई। ठीक है, तो एक सवाल यहाँ पे ये आता है कि सर ये स्लो क्यों हो रही है? It's not just about solving question, it's about feeling it also कि क्यों, मतलब क्यों हो ये। ठीक है, आंसर तो आ जाएगा हमारा, लेकिन आंसर, मैंने ये कहा फीलिंग से आंसर नहीं निकालना चाहिए, लेकिन आंसर निकालने के बाद तो पता चले हुआ क्या। ठीक है, देखो अब समझो इस बात को, ऐसा नहीं है कि मतलब सर आंसर तो आ जाएगा, थ्रस्ट फोर्स हम निकाल देंगे, आंसर तो आ जाएगा, लेकिन हुआ क्या? देखो जब वो सैंड गिरी वो रुकी हुई थी और कार्ट का ऊपर वाला सरफेस जो था वो आगे जा रहा था। अब जब वो सैंड का टुकड़ा गिरा, मान लो ये रहा एक सैंड का टुकड़ा, ठीक है, अगर वो सैंड का टुकड़ा यहां गिरा और कार्ट अभी भी आगे जा रही, इसकी तो वेलोसिटी थी नहीं ना हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में, इसकी वेलोसिटी थी, तो इसने इस, इस, इस सरफेस ने उससे क्या कहा, तू मेरे साथ चल, चलना चलना, तो इसने इस पे फ्रिक्शन लगाया आगे। ठीक है, न्यूटन थर्ड लॉ इसको भी आता था, कहते यार मैं क्या करूंगा, तो जाके तू रुक जा यार। और वो एक कण था, उसने थोड़ी सी फोर्स उसने लगाई, फिर एक और कण गिरा, एक और कण गिरा, इतने सारे ग्रैन्यूल्स गिरे सैंड के कि सबने थोड़ी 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 फोर्स लगा लगा के इसको थोड़ा सा स्लो कर सकता था। इसीलिए इस सैंड की वजह से इसके ऊपर एक थ्रस्ट फोर्स पीछे लग रही है, निकाल लेंगे फॉर्मूले से, वो कोई खास बात नहीं है, लेकिन थ्रस्ट फोर्स पीछे लग रही है। और अगर मैं चाहता हूं कि अभी भी ये कांस्टेंट वेलोसिटी से चलता रहे तो मुझे इसको अलग से आगे की तरफ खींचना पड़ेगा। समझ में आई ये वाली बात सबके? अब देख लेते हैं, क्वेश्चन वैसे बहुत आसान है। अ, पहली बात तो अब यहाँ पे अगर ये स्मूथ होता तो कुछ होता ही नहीं, फिर तो वो कार्ट चली जाती, और जब ये कार्ट खत्म हो जाती तो ये भाई साहब नीचे गिर जाते सीधे सीधे। वो तो फ्रिक्शन था इसलिए ये इसको घसीट के अपने साथ ले गया। ठीक है, चलो अब वैसे इन्होंने क्वेश्चन में लिखा हुआ है स्टिक्स टू द कार्ट, मतलब फ्रिक्शन था, ठीक है, ऊपर फ्रिक्शन था, नीचे नहीं था। अब mu relative into dm by dt निकालोगे तो क्या आएगा? तो जो थ्रस्ट फोर्स होती है, पहले हम ये पता करते हैं थ्रस्ट फोर्स क्या है, वो होती है U relative, U relative multiplied by dm by dt। What is U relative? तो रिलेटिव वेलोसिटी जो आएगी कार्ट के रिलेटिव, उसकी जो वेलोसिटी आएगी वो कितनी आएगी? एक मिनट, सिस्टम कौन है हमारा पहले यहाँ पे ही समझते हैं। तो एक काम करते हैं, सिस्टम के नाम पे हमारी कार्ट ले लेते हैं, क्योंकि इसी पे ये फोर्स लग रही है, इसी पे थ्रस्ट फोर्स लगनी है। इसमें एक मास घुसा, अब मैं वर्टिकल डायरेक्शन में फोर्सेस की बात नहीं कर रहा, मैं सिर्फ हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में एक्सटर्नल फोर्सेस की बात कर रहा हूं, क्योंकि मुझे वेलोसिटी उसी डायरेक्शन में मेंटेन चाहिए, ठीक है ना। तो अगर मैंने कहा ठीक है, अ, जो ये पार्ट आ रहा है, जो इसमें जाके घुस रहा, अब हमारे मेन सिस्टम का मास बढ़ रहा है इस केस में, पिछले केस में हमारे मेन सिस्टम का मास कम हो रहा था, अब हमारे मेन सिस्टम का मास बढ़ रहा है। अगर वो बढ़ रहा है तो चलो ठीक है, पहले रिलेटिव वेलोसिटी देखते हैं हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में। एक काम करते हैं, राइट वर्ड्स को पॉजिटिव मानते हैं, मेरे सिस्टम के रिलेटिव, हालांकि वो सैंड जो आके गिरी वो तो रुकी हुई थी और मेरा सिस्टम आगे जा रहा था, पर मेरे सिस्टम के रिलेटिव तो वो पीछे जा रही थी, ठीक है, रिलेटिव मोशन इतना तो पड़ा होगा। इसका मतलब यू रिलेटिव की वैल्यू माइनस वी नॉट बोली जाएगी।
ठीक है, इसके रिलेटिव सैंड पीछे जा रही थी, ठीक है, तो वो माइनस वी नॉट बोली गई, multiplied by D M by D T. तो मास जो है वो इसका बढ़ रहा है कम हो रहा है मेरे सिस्टम का, वो बढ़ रहा है क्योंकि अब सैंड ऊपर से नीचे गिरी ना, एक्स्ट्रा बढ़ गया मास, तो वो लिखा जाएगा प्लस म्यू। और इसका मतलब जो थ्रस्ट फोर्स आई है, विश्वसनीय सूत्रों से पता चला है कि वो माइनस म्यू वी नॉट आई है। माइनस साइन का मतलब ये है कि थ्रस्ट फोर्स पीछे की तरफ लग रही है। अब सवाल ये था कि मुझे यहां कितनी फोर्स लगानी है ताकि ये कांस्टेंट वेलोसिटी चलता रहे। तो कांस्टेंट वेलोसिटी चलाने के लिए क्या करना पड़ेगा? सिंपल सी बात है कि आगे वाली फोर्स और पीछे वाली फोर्स बराबर कर दो। पीछे वाली फोर्स कितनी है ये लिखी है, आगे वाली फोर्स क्या है इतनी होगी, ठीक है। यानी कि जो एक्सटर्नल यानी कि जो फॉरवर्ड फोर्स रिक्वायर्ड है ये वाली, वो उसकी वैल्यू जो है हम ये कह सकते हैं कि F plus F thrust should be zero, ठीक है। तो यानी कि F की वैल्यू जो है वो प्लस म्यू वी नॉट आ जाएगी। समझ में आ गई क्या सबके ये वाली बात? ठीक है बच्चों, अपने आप अपने आप कर लोगे सवाल को, अब तो कर लोगे। चलो एक और क्वेश्चन देखते हैं इसी के ऊपर। अगला सवाल अलग है थोड़ा सा, क्योंकि इसमें क्या हो रहा है, इसमें यह हुआ कि रेत पहले से भरी हुई थी, इसके अंदर सैंड भरी हुई थी, ठीक है, ये अंदर सैंड भरी थी इसके, ठीक है, ये ये पूरी सैंड भरी हुई थी यहां पर, और उसमें एक लीक डेवलप हो गया। लीक डेवलप हुआ तो इसमें से सैंड नीचे गिरने लग गई। अब मान लो कि रेत नीचे गिर रही है, म्यू किलोग्राम पर सेकंड के हिसाब से बाहर निकल रही है, और ये ऑलरेडी वी नॉट वेलोसिटी से चल रहा था, ठीक है। अगर ये वी नॉट वेलोसिटी से चल रहा था तो क्वेश्चन अब आपसे फिर से यही पूछा जा रहा है कि अब मुझे कितनी फोर्स लगानी पड़ेगी ताकि ये कांस्टेंट वेलोसिटी से चलता रहे। तो अब कितनी फोर्स लगाओगे बताओ, कैसे कैसे निकालोगे अब कितनी फोर्स लगाई जाएगी? तो देखो बहुत सिंपल सी बात आ जाती है, अगेन ये लॉजिकली भी सॉल्व किया जा सकता है और फॉर्मूला तो है ही सही। आ, पहले फॉर्मूले से कर लेते हैं, ठीक है, क्योंकि कितना क्योंकि मतलब किधर लगानी पड़ेगी यार फोर्स, ये हल्का होता जा रहा है तो इसको आगे की तरफ खींचना पड़ेगा या उल्टा धक्का देना पड़ेगा, ठीक है। जल्दी से सोच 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 के एक पेपर पे लिख के रख लो या नीचे कमेंट करके लिख दो, ठीक है, उसके बाद सोल्यूशन देखना, ठीक है। तो अगर सही हो तो बता देना मैंने सही लिखा था, और गलत हो तो ये भी बता देना कि अच्छा आप समझ में आ गया, ठीक। चलो यहां देखते हैं, अगर ये फोर्स आगे लग रही है तो क्या होगा। फोर्स अगर आगे, सॉरी फोर्स को छोड़ो, यहां से सैंड बाहर गिर रही है तो हम यहां पर ये कह सकते हैं कि अगर ये सैंड बाहर निकल रही है तो थ्रस्ट फोर्स जो आएगी वो हो जाएगी U relative into D M by D T. एक ही फॉर्मूला है, बार बार वही लगने वाला है। Now what is U relative? तो हम ये कह सकते हैं रिलेटिव वेलोसिटी कितनी है, रिलेटिव वेलोसिटी की जो वैल्यू आ रही है, समझो कि अब तो बेसिकली ये है कि ये रहा सैंड का पार्टिकल और ये रही गाड़ी, उसके अंदर थी, उसके अंदर ये सैंड का पार्टिकल था, ठीक है, और उसके बाद ये जब गाड़ी ऐसे जा रही थी तो उसने छोड़ दिया, ठीक है। अगर उसको छोड़ोगे तो क्या होगा, समझो इस बात को कि अगर मैं इसको ऐसे छोड़ता हूं तो वो जो पार्टिकल है वो बेसिकली इस तरीके से जाएगा, ठीक है, अगर उसको छोड़ दिया तो उसकी इनिशियल वेलोसिटी तो हॉरिजॉन्टली थी। मुझे ये सारा कार्यक्रम से हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में देखना है, मुझे वर्टिकल डायरेक्शन में फोर्सेज या थ्रस्ट फोर्स निकालने की कोई जरूरत यहाँ पर नहीं है, सिर्फ हॉरिजॉन्टल में देखना है। अगर सिर्फ हॉरिजॉन्टल में ही देखना है तो नो डाउट अब मेरे मेन सिस्टम का जो मास है, ये हो गया मेरा मेन सिस्टम, मेरे मेन सिस्टम का मास कम हो रहा है, तो अगर यहां पे डीएम बाई dt बोला जाए तो वो माइनस म्यू बोला जाएगा, नो डाउट अबाउट दैट। लेकिन रिलेटिव वेलोसिटी क्या आएगी? रिलेटिव वेलोसिटी जीरो आएगी। हैं क्यों? अरे भाई जो कार्ट की वेलोसिटी थी वही तो उसके अंदर रखी हुई सैंड की वेलोसिटी भी थी, उसके बाद सैंड को छोड़ दिया तो इनिशियली तो वर्टिकल वेलोसिटी भी नहीं थी उसकी, वर्टिकल भी धीरे धीरे आई है, और हॉरिजॉन्टल जो थी वो तो थी सही, तो वो उसके साथ साथ ही तो नीचे जाएगा। तो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में रिलेटिव वेलोसिटी क्या थी छोड़ते टाइम? जीरो, और तो यहाँ पे जीरो आएगा। इसका मतलब यह है कि यहाँ पे जो थ्रस्ट फोर्स है वो जीरो ही लगेगी। इसका मतलब थ्रस्ट फोर्स लगी ही नहीं, इसका मतलब हमको फोर्स की रिक्वायरमेंट है ही नहीं इसको कांस्टेंट वेलोसिटी चला के रखने के लिए। समझ में आई ये वाली बात? क्लियर है क्या? और इसका अगर लॉजिकल थिंकिंग, लॉजिकल, लॉजिकली सोचो इसको, तो हो सकता है आपके दिल में ये ख्याल हो, लेकिन सर मास तो कम हो रहा है ना, मास तो कम हो रहा है तो वेलोसिटी बढ़नी चाहिए। अरे तो मास कम होकर गायब थोड़ी हो रहा है, मास अपने मोमेंटम कंजर्वेशन की अगर आप सोच रहे हो कि सर एक्सटर्नल फोर्स अगर नहीं होगी तो मास कम होगा तो वेलोसिटी बढ़ जाएगी, पर भाई साहब वो जो मास कम हुआ वो गायब थोड़ी हो गया या रुक थोड़ी गया। वो जब यहां से निकला है, वो जब यहां से, वो जब यहां से निकला है तो अपने हिस्से का मोमेंटम साथ लेके गया ना हॉरिजॉन्टल वाला, ठीक है। इनफैक्ट ये बोलो कि जब इसने इसको रिलीज किया, इसको चलो फोर्स के टर्म्स में सोचते हैं भाई, जब इसने इसको रिलीज किया तो रिलीज करने का मतलब क्या होता है? बस छोड़ दिया, कर जो करना है कर, ठीक है। और अगर सिर्फ छोड़ा ही है तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब सिंपल सा इतना हुआ कि इसने इस पे जाते टाइम कोई फोर्स नहीं लगाई, कोई जोर जबरदस्ती नहीं करी, बस तू जा जी ले अपनी जिंदगी, जा रेत जा, जा सैंड जा, जा सिमरन जा, जी ले अपनी जिंदगी, ठीक है। वो बिना कोई फोर्स, इसने उसको बिना कोई फोर्स लगाए छोड़ दिया, तो इसने भी तो उस पर कोई फोर्स नहीं लगाई। समझ में आ रही है वाली बात? और जब फोर्स ही नहीं लगाई तो ये क्यों स्लो, ये कार्ट स्लो क्यों होएगी या फास्ट क्यों होएगी? क्लियर है क्या? समझ में आया ये कंसेप्ट? चलो एक और क्वेश्चन देखते हैं। अगला सवाल ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, क्योंकि यहां पे हमने क्या किया कि भाई मास भी वेरी कर रहा है, थोड़े टाइम बाद बताइए वेलोसिटी क्या होगी। क्वेश्चन पढ़ते हैं। In the figure shown a cart moves on a smooth horizontal surface, यहां तक सब सही है, due to an external constant force, एक कांस्टेंट फोर्स बाहर से लग रही है, एफ के टर्म्स में हमको बात करनी है, ठीक है। The initial mass of the cart is M naught, ये थोड़ा सा आप ये कह सकते हैं एडवांस के लेवल पर सवाल है, क्योंकि कैलकुलेशन थोड़ी सी गंदी है इसकी, ठीक है, गंदी मतलब कॉम्प्लिकेटेड है, मतलब जिसको मजा आता है उसके लिए अच्छी है, मेरे मुझे तो बहुत अच्छी लगी। एंड, uh, इसकी इनिशियल वेलोसिटी जीरो थी, ठीक है, तो इनिशियल वेलोसिटी जो थी वो जीरो बता रखी है क्वेश्चन के अंदर।
Sand falls on the cart with a negligible velocity with a constant rate of mu kilogram per second and sticks to the cart. बहुत खुशी की बात है। तो टी टाइम बाद वेलोसिटी कितनी होगी ये पूछा जा रहा है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। पहले थ्रस्ट फोर्स निकालते हैं, पहले एक मिनट, ये हमारा सिस्टम, ठीक है ना, पहले थ्रस्ट फोर्स निकालनी है तो उसके लिए निकालेंगे thrust force is equal to U relative multiplied by dm by dt. Let us say T time बाद इसकी वेलोसिटी v हो चुकी है, किसी टाइम पे इसकी वेलोसिटी ऑलरेडी v हो चुकी है, तो उस इंस्टेंट पे हम ये कह सकते हैं कि इसके रिलेटिव सैंड पीछे जा रही थी, जो सैंड आ रही है, जो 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 एक्सटर्नल मास आ रहा है, जो चेंज हो रहा है मास का, जो रेत आ रही है वो इसके रिलेटिव हॉरिजॉन्टली पीछे जा रही थी, तो यहां लिखा जाएगा माइनस वी, और डीएम बाई डी टी के बारे में क्या लिखा जाएगा, डीएम बाई डी टी हो जाएगा प्लस म्यू, ठीक है। तो इसका मतलब थ्रस्ट फोर्स आ गई माइनस म्यू वी, ठीक है, थ्रस्ट फोर्स की वैल्यू आ गई माइनस म्यू वी। ये वाली बात सबके समझ में आ गई। पीछे की तरफ थ्रस्ट फोर्स है, आगे की तरफ क्या है, एफ फोर्स है, इनिशियल वेलोसिटी जीरो है, टी टाइम पर वेलोसिटी पूछी गई है, ठीक है। चलो तो इसको थोड़ा सा बढ़िया से सॉल्व करते हैं। हमने कहा कि भाई थ्रस्ट फोर्स आगे की तरफ फोर्स, आगे की तरफ फोर्स एफ है, पीछे की तरफ फोर्स थ्रस्ट फोर्स है, तो नेट फोर्स क्या हो गई, F minus thrust force. Thrust force कितनी निकाली हमने, म्यू वी, या एफ प्लस थ्रस्ट फोर्स, और थ्रस्ट फोर्स खुद नेगेटिव है तो आगे की तरफ एफ है, पीछे की तरफ म्यू वी है, ठीक है। ये हो गई force is equal to mass into acceleration. Acceleration को मैं डीवी बाई डीटी लिख देता हूं। अच्छा, मास भी कांस्टेंट नहीं है, यूजुअली क्या होता है ऐसे क्वेश्चन है कम से कम एक मास का सहारा होता है, कम से कम ये कांस्टेंट रहेगा, पर यहां पे मास कांस्टेंट नहीं है। शुरू में मास एम नॉट था, म्यू की रेट से लगातार मास बढ़ता जा रहा है हमारे सिस्टम का, तो यहां पे क्या लिखा जाएगा, F minus mu V is equal to M naught plus mu T into dv by D T. उम्मीद है ये समझ में आ गया होगा, ठीक है। थोड़ा सा रीअरेंज करेंगे तो यहां पे क्या आ जाएगा, यहां आएगा d t upon M naught plus mu T, ठीक है। मुझे लगता है मुझे बाद में ये वाली जगह घेरनी पड़ेगी, ठीक है। तो M naught plus mu T d T upon M naught mu T is equal to dv upon F minus mu V, चलेगा। और इसको करते हैं इंटीग्रेट, टाइम जाएगा जीरो से टी, टी इक्वल टू जीरो पे वेलोसिटी हम जीरो मान के बैठे थे, क्वेश्चन में दे रखी थी सॉरी, और वी टी टाइम पे वेलोसिटी पूछी गई है, इसको इंटीग्रेट करना है बस। क्या लगता है इसको इंटीग्रेट कर सकते हैं क्या अपन? हाँ हाँ, उसमें कौन सी बड़ी बात, लो अभी लो। इसको आप इंटीग्रेट करेंगे तो क्या आएगा भाई साहब, तो जब मैं इसे इंटीग्रेट करने की कोशिश करूंगा तो ये आ जाएगा, लिमिट भी डाल देता हूं मैं, लगे आता हूं, तो ये आएगा one by mu into L N M naught plus mu T, और लिमिट भी डाली दे तो डिवाइडेड बाय एम नॉट भी आ गया।
ठीक है। और राइट हैंड साइड में अगर मैं जाऊंगा तो राइट हैंड साइड क्या बन जाएगा, वो हो जाएगा minus one by mu into L N F minus mu V upon F. उम्मीद है आपको नजर आ रहा होगा, ठीक है। इसको जब मैंने सॉल्व किया तो म्यू से तो म्यू कटा, माइनस साइन ऊपर चढ़ाओ, तो बेसिकली हम ये कह सकते हैं solving this we get this, ठीक है। चलिए, तो ये आ गया अपना एक्सप्रेशन फाइनल वाला, ठीक। चलो अब एक और क्वेश्चन करते हैं, ये भी एक काफी कॉमन क्वेश्चन है, कई बार पूछा जाता है कि भाई अगर एक चेन थी, इरोडो का सवाल है ये, ठीक है, कि एक यूनिफॉर्म चेन है, उसका मास एम है। हर तरीके के सवाल जो आते हैं इसके ऊपर वो मैं सारे के सारे सवाल आपको करा रहा हूं यहाँ पर, ठीक है। क्या ये uniform chain of mass M है, लेंथ एल है, is held vertically in such a way that its lower end just touches the surface, ठीक है, horizontal floor. Chain is released from rest in this position. Chain को यहां से रेस्ट से छोड़ दिया, जा बेटा जा, जी ले अपनी जिंदगी, यहां से रस्सी का उद्घाटन कर दिया, काट दी रस्सी वहां से, ठीक है। At any point that at sorry resting position, any portion that strikes the floor comes to rest. ये एक तो एक तो उन्होंने ये वाली बात पहले स्पेसिफाई कर दी है कि भाई ऐसा टिप्पा नहीं खा रही चेन, ठीक है, जो जो टकराया बस भी रुक गया। अच्छा दूसरी बात ये है कि ढेर भी नहीं बनाया, वैसे हालांकि मैंने यहाँ पे थोड़ा सा, यहाँ पे आप देखोगे छोटा सा ढेर सा बना रखा है, ठीक है, पर वो नेग्लिजिबल साइज का ढेर है, ठीक है, मतलब ये समझाने के लिए कि जो हाइट है वो सब लोग बराबर हाइट ही कर रहे हैं, ठीक है। Assuming that the chain does not form the heap on the floor, calculate the force exerted by it on the floor when the whole chain is on the floor, ठीक है। अब व्हेन द, मतलब x अगर डिस्टेंस गिर गया, पहले अपन x के टर्म्स में लिखते हैं, ठीक है, अगर वो मान लो कि वो यहाँ पे x डिस्टेंस अगर ये गिर चुका है तो उस टाइम पे अपने को फोर्स निकालनी है। जब x डिस्टेंस गिर चुका है तो उस टाइम पे फोर्स कितनी आएगी यहाँ पर, देखो बहुत सिंपल सी बात है। पहली बात तो x डिस्टेंस का फ्री फॉल हुआ, तो यानी कि पूरी की पूरी चेन की वेलोसिटी यहाँ पे रूट टू जी एक्स हो जाएगी। वो आप चाहो तो v square minus u square equal to a से निकाल सकते हो या फिर एनर्जी कंजर्व करके निकाल सकते हो। अब देखा जाए तो यहाँ पे x, x लंबाई की रस्सी तो नीचे, चेन तो नीचे पड़ी है, ठीक है। अगर चेन का मास मान लीजिए कैपिटल एम था या एम दे रखा है, चेन का मास अगर एम था, उसकी लेंथ एल थी, तो हम ये कह सकते हैं कि जितना मास जमीन पे पड़ा है पहले तो उसका मास कितना है, तो इसका जो मास है वो m by L into x हो जाएगा, ठीक है, इंटू जी। इतनी फोर्स तो यही लगा रही है जमीन पे, ये जो ब्लू वाला एरो दिख रहा है, तो जमीन को इतनी फोर्स तो इसको, इसको संभालने के लिए लगानी पड़ेगी। सवाल बेसिकली यही है कि जब बेसिकली आप ये मान के चलो, इन्होंने तो खैर यहाँ पे यही पूछ लिया कि पूरी चेन ही नीचे गिर गई तो क्या होगा, पूरी चेन ही नीचे गिर गई फिर तो, फिर तो सीधे सीधे एमजी हो जाएगा, capital MG, sorry small MG. लेकिन अगर मान लो एक्स डिस्टेंस गिरा हुआ उस टाइम पे अगर आपको फोर्स निकालनी तो कैसे निकालोगे?
तो हम यहां पर ये कह सकते हैं कि भाई देखो ऐसा है, ये चेन, जो चेन यहां जमीन पर पड़ी है उसको तो बैलेंस कर ही रखा है, उसको तो नॉर्मल लगा के रोक ही रखा है, लेकिन जो चेन अभी अभी जो शैकल जाके टकरा रही है, आप ये बात समझो, वो जो शैकल अभी अभी जाके टकरा रही है, भले ही उसका मास बहुत छोटा है, लेकिन उसमें root two G X velocity थी और अचानक जीरो हो गई। तो भाई कितना भी छोटा मास हो, अगर वो इधर टक से जाकर टकरा के रुक जाएगी तो भाई अच्छी खासी फोर्स लगानी पड़ेगी। तो वो जो एक, छो, एक छोटा सा डीएक्स लेंथ का मास था उसके बारे में भी तो बात करनी पड़ेगी, ठीक है। तो अब यहां पे हम लोग क्या करते हैं, यहां पे हम लोग हमारे सिस्टम मानते हैं जो नीचे वाला जो पड़ा हुआ ढेर है उसको, ठीक है, कि उसके ऊपर क्या फोर्स लगी, ठीक है, और वो रुका हुआ है ढेर, तो वही जो जो फोर्स ऊपर से चेन की वजह से उस पर लगी है वही फोर्स जमीन से नॉर्मल से लगी होगी ताकि वो ढेर अपनी जगह पे रुका रहे, ठीक है। तो ऊपर से जो फोर्स आई वो कितनी हो जाएगी, U relative into dm by dt, ठीक है। अगेन तो थ्रस्ट फोर्स जो आएगी हमारे सिस्टम के ऊपर वो हो जाएगी U relative multiplied by dm by dt. अब देखो इसके रिलेटिव, अब ये जो नीचे ढेर है ना, वो ढेर मेरा मेन सिस्टम है, वो ढेर बढ़ रहा है कि कम हो रहा है, ढेर बढ़ रहा है कि कम हो रहा है, ढेर बढ़ रहा है, ठीक है। किस रेट से बढ़ रहा है, तो जो शैकल अभी अभी उसके अंदर आके टकराई है, जो बाहर से अंदर जो सिस्टम आ रहा है उसकी velocity root two G X थी, और नीचे वाला ढेर तो रुका हुआ है, तो उसके वो एक्चुअली उसकी velocity root two G X थी और नीचे वाला रुका हुआ था, तो इसके रिलेटिव उसकी velocity root two G X ही थी और नीचे की तरफ थी। एक काम करते हैं, ऊपर की तरफ पॉजिटिव मान लेते हैं, नीचे की तरफ नेगेटिव मान लेते हैं, तो ये आ गया minus root two G X. अच्छा, मास बढ़ रहा है कि कम हो रहा है, जो हमारा ढेर है उसके ऊपर मास बढ़ रहा है कि कम हो रहा है, मास तो बढ़ रहा है। अब कितनी रेट से बढ़ रहा है ये देखना पड़ेगा। तो यहां पे dm by dt को मैं बोल सकता हूं mass per unit length multiplied by dx by dt, ठीक है, क्योंकि dx length का मास कितना होगा, m by L into dx, एक छोटू का मास कितना होगा, m by L into dx, और वो अगर वो dt टाइम में जाकर टकरा गया तो ये m ये हो जाएगा dm by dt, और प्लस साइन इसलिए क्योंकि हीप तो बड़ा हो रहा है, धीरे धीरे ढेर तो बड़ा हो रहा है, ठीक है, वो ढेर का साइज नेग्लिजिबली स्मॉल है, लेकिन वो नीचे जो जमीन पर जो चेन पड़ी है वो धीरे धीरे बढ़ रही है। dx by dt तो v है खुद, और v तो रूट टू जी एक्स है, तो यानी कि मैं यहां कह सकता हूं ये क्या आ गया, ये आ गया m by L into root two G X और एक और रूट टू जी एक्स यानी कि टू जी एक्स, और एक माइनस साइन और है। माइनस साइन क्या इंडिकेट कर रहा है, नीचे की तरफ माइनस था, मतलब ये कि जो ऊपर से जो चेन आ रही थी उसने ढेर के ऊपर फोर्स नीचे की तरफ लगाई है, लेकिन फिर भी वो ढेर कहीं गया नहीं। इसका मतलब क्या है कि जमीन ने भी उतनी फोर्स एक्स्ट्रा लगाई होगी ताकि तू रुका रहे भाई, ठीक है। तो इसका मतलब ये हो गया, अगर मैं उस ढेर की बात करूं तो ढेर पे थ्रस्ट फोर्स लग रही है नीचे की तरफ टू, ये m by L into two G X, m by L into two G X, ठीक है, ढेर के ऊपर नीचे की तरफ फोर्स क्या है, M by L into two G X, और साथ में M by L into G X तो लगी रही है, एम जी जो है, ठीक है, और जमीन से लग रही है नॉर्मल, वही पूछी गई थी। तो अगर वो नॉर्मल के चलते वो हीप कहीं नहीं जा रहा है तो वो नॉर्मल टोटल कितना होगा, नॉर्मल की जो टोटल वैल्यू है वो होगी वो three M G X by L आ जाएगी। समझ में आई ये वाली बात? तो कैसे इन क्वेश्चंस को सॉल्व करना है ये चीज आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है जानना। और ये, ये एडवांस लेवल के सवाल है, इससे ज्यादा सवाल, एक और सवाल मुझे याद आता है जो आप चाहो तो आप खुद से कर सकते हो। उसके अंदर ये है कि ऐसे ही चेन का ढेर पड़ा हुआ है और एक एंड को लेके धीरे धीरे ऊपर लेके जा रहे हैं, ऊपर वाले एंड को कांस्टेंट वेलोसिटी वी से ऊपर लेके जा रहे हैं, तो बताओ कितनी फोर्स लगानी पड़ेगी अगर ऑलरेडी एक्स लेंथ हवा में आ चुकी है तो। ठीक है, ये क्वेश्चन आपके लिए है, करना ट्राई। ठीक है, मैं बना देता हूं यहां पर कि भाई अगर ये जमीन है, ठीक है, जमीन के ऊपर यहां पे पड़ी थी बहुत सारी चेन, ठीक है, हीप की, हीप का जो साइज है वो नेग्लिजिबली स्मॉल था, और उस चेन में से आप यहां पे एक एफ फोर्स लगा के इसको ऊपर लेके जा रहे हो, ठीक है, सो दैट जो ऊपर वाला एंड है उसकी वेलोसिटी वी नॉट पे कांस्टेंट है इस एंड की। इसका मास एम था, लेंथ इसकी एल थी, और जब ये ऑलरेडी एक्स लेंथ उठ चुका है तो उस टाइम पे force as a function of x क्या होगी, दैट इज द क्वेश्चन. ठीक है, तो ये वाला सवाल आप सॉल्व करना। हिंट दे देता हूं मैं आपको, हिंट ये रहेगा कि आपका जो मेन सिस्टम है वो अब ये वाला पार्ट रहेगा, ठीक है, क्योंकि ये जो चलने वाला पार्ट है, अच्छा प्लस खास बात ये कांस्टेंट वेलोसिटी चल रही है, तो इसके ऊपर नेट फोर्स क्या आनी चाहिए, जीरो। तो एक एमजी लगेगी नीचे, एक थ्रस्ट फोर्स इनकी वजह से लगेगी और एक कैपिटल एफ लगेगी, इन तीनों का रिजल्टेंट जीरो आना चाहिए। ठीक है, चलो उम्मीद है कि आप इसको सॉल्व कर लेंगे। इसका आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में कर, सॉल्व करके दिखाना। जेईई एडवांस के लेवल का सवाल है और कर पाओ तो बहुत अच्छी बात है। और शायद आपको आज हमने जो जो क्वेश्चन सॉल्व किए उनसे आपको Variable Mass Systems के क्वेश्चन सॉल्व करने में आसानी रहेगी, और आगे से कभी भी ऐसा कोई क्वेश्चन आएगा तो आप उसको फटाक से सॉल्व कर लोगे, बजाय घबराने के आप उसको ज़्यादा जोश के साथ और ज़्यादा एंथू के साथ आप उसके साथ मुखातिब होंगे। तो I hope I helped you, and अगर आपको अच्छा लगे तो please keep spreading the love and show and keep showing your love and support. So that should be all for today. Keep doing your best, keep growing. Bye bye, take care and thank you.